QNet के खिलाव देश भर में प्रदशन हो रहा है जोसी बिजनेस ने सबसे पहले QNet के बिजनेस मौडल का परदाफाश किया था QNet पर Z Business के खुलासे का बड़ा सर हुआ है मुंबई पुलिस ने Z Business से QNet के खिलाव जांच में मदद की मांगी है तो वहीं दिली पुलिस ने इसके खिलाफ चांग शुरू करती है जी बिजनिस ने खुलासा किया था कि कैसे क्यूनेट के एजिन्ट लोगों को रातो रात करोड़ पती बनाने का सपना दिखा कर उन्हें बिजनिस पार्टनर बनाने का चांसा देते हैं और आईए अब हम आपको बताते हैं कि क्यूनेट आखिर कैसे काम करती है सबसे पहले क्यूनेट से जोगा कोई व्यक्ती जो आपका दोस्त या रिष्टिदार भी हो सकता है आपको फोन करता है फोन कर वह आपको रातो रात अमीर बनाने का सपना दिखाता है साथ ही कहता है कि वह अपनी जिंदगी में खुश है और तुम्हें भी रातो रात करोड़पती बनना है तो उससे एक बार मिले फिर दिल्ली या किसी शेहर के पॉश इलाके में कॉफी शॉप पर मिलने के लिए बिलाया जाता है वहाँ नए निवेशक को ऐसा सपना दिखाया जाता है जिससे वो एक छटके में करोड़पती बन जाएगा जी बिजनस ने जब इस पूरे बिजनस मॉडल की जाच की तो देखा कि कैसे बेवकूफ बनाया जाता है सब करें कैसे हम सब करते हैं किस तरह Templar करilik करता है Assamah अईक भूली करते है क्मारग करती है प्रूली करेंर निटीकिछ क्षपॉट्टमाग पैसे ब्यूर आज करते हैं इन दोनों में क्या difference रहता है अगर आप जैसे थीन लाग करते हैं तो क्या प्रड़ता है और मिनमम करें तो क्या मिनुक्सान है मतलब भीजिए सर्थ अब यह क्या क्या आपने जो भी पैसे डाला आप अब अब इस्ट्रिब्यूटर करें प्रड़क को खरीदा तो कंप्री ने कुछ रेट किया हमारे यहां पे शुरू के अठारा महिने में यू स्टार्ट में बेकिंग 1.5 त 2 लाथ रुपीस पर मन्थ जब वो निवेशक पूरी तरह संतुष्ट हो जाता है तो उससे पैसे एट कर उसे टर्नर बनाया चाता है साथ ही उसे कोई छोटा मोटा प्रोडक्त दे दिया जाता है इसके अलावा निवेशक को उसी के पैसे से हॉलिडे पैकेज तक दिया जाता है शुरू में पता नहीं चलता कि कमपनी आखिर क्या करती है और क्या बनाती है पार्टनर बनने के एक महिने बाद जब पता चलता है तो ग्राहक समझ ही नहीं पाता कि उसके साथ ठगी हो चुकी है अब वो कमपनी से पैसे वापस मांगने जाता है तो उसे कहा जाता है कि कमपनी पैसे नहीं दे सकती क्योंकि उस पैसे का प्रोड़क्ट दे दिया गया है आपको पैसे तब मिल सकते हैं जब आप दूसरे लोगों को क्यूनिट का पार्टनर बनाए और एक चेन के रुपे काम करें जो व्यक्ति कमपनी के जाल साजी का शिकार हो चुका होता है वो दूसरों को इसके जाल में फासने के लिए निकल पड़ता है जी बिजनस को कॉफी शॉप पर ऐसे कई लोग मिले जो लोगों को बेवकूप बना रहे थे जी आए पर जाल साथके पासफोर्ट में लेकर वीजा वीजा करा रहे हैं क्यों कि अब दिन बचे ही नहीं पंदरा देन के बाद तो सब लोग उड़रे है प्रोडक्ट जितने भी पोड़ल पर है हरे की एक यूनिट वैल्ली हुए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है और हर एक लोग में जोनने है तुम एक ही बंदा रफर कर दोगे यहां पर बीस उनिट पर ही इस ओके बीस उनिट का समान बिता मंदा वंदाब वीजा तुमें चालेजगार कमिशन एक साइड की मिनिमम कितना आपा बशार करता है अलोग प्रियदरशीद, Z-Media